पवन सिंह एक ऐसा नाम है जो आप देखिए कि हमेशा अपने विवादों में घिरे रहते हैं। कभी आप देखें कि खेसारी लाल यादव के साथ इनका विवाद चलता रहता है, कभी आप देखिए अपनी पर्सनल लाइफ में पत्नियों के साथ आप देखिए इन्होंने लगभग दो तीन शादियां की हुई हैं। लगभग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप देखिए कब ये शादी कर लेते हैं, कब तलाक ले लेते हैं, ये मालूम ही नहीं चलता है। तो आज हम लोग पवन सिंह के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे कि आखिर कौन है पवन सिंह और इनसे कौन-कौन से विवाद जुड़े रहे हैं, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। कुछ समय पहले आपने देखा होगा इन्होंने राजनीति, राजनीतिक पार्टी भी ज्वाइन की हुई थी, तो कौन सी पार्टी ज्वाइन की हुई थी उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। इनका अभिनेता के रूप में किस तरह से सफर रहा है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। आप लोग पहले कुछ पिक्चर्स देख लीजिए, ये आपको स्क्रीन पर सामने दिखाई दे भी रही होंगी पवन सिंह की पिक्चर। और आप देखेंगे कि ये भी पवन सिंह, इनकी पहली पत्नी, आप देखिए इनकी दूसरी पत्नी, और आप देखिए इनके साथ भी ये रिलेशन में रह चुके हैं और कई लोग इन्हें इनकी पत्नी भी बताते हैं। क्या बताते हैं? पत्नी भी बताते हैं। और आप देखेंगे इनका वास्तविक नाम पवन सिंह है। क्या है? पवन सिंह इनका वास्तविक नाम है। इनका जन्म होता है 5 जनवरी 1986 को इनका जन्म हुआ था। कहाँ? आरा बिहार में इनका जन्म हुआ था। एक बार आप लोग बिहार को देख लीजिए भारत के map में, ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें बिहार आपको देखने को मिलेगी। इसकी राजधानी पटना है। और यहाँ अगर आप राजनीति की बात करें तो विधानसभा में 243 सीटें देखने को मिलेगी, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 40 सीटें हैं। और आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से सीमा लगती है बिहार की, झारखंड से लगती है, पश्चिम बंगाल से लगती है, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है, इसका पड़ोसी देश है नेपाल। और आप देखेंगे अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो H N K high school Ara से ये अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं और आगे की शिक्षा ये महाराजा कॉलेज आरा बिहार से पूरी करते हैं। और आप सभी जानते हैं इनका काम अभिनेता हैं और एक गायक भी हैं, सिंगर भी हैं। अगर हम लोग इनकी वैवाहिक स्थिति की बात करें तो 1 दिसंबर दो हज़ार चार चौदह में नीलम सिंह के साथ इनकी शादी होती है। फिर आप देखेंगे कि ये सुसाइड कर लेती हैं और 5 मार्च 2018 को Jyoti Singh के साथ कोर्ट में शादी करते हैं। और अभी आपने देखा है तलाक का मामला काफी चल रहा है Jyoti Singh के साथ। फिर आप देखेंगे 6 मार्च 2018 को Jyoti Singh के साथ हिंदू रीति रिवाजों से शादी करते हैं। और फिर आप देखेंगे एक एक्टर थी Akshara Singh हैं, कौन सी हैं, उनके से, उनके साथ भी रिलेशन की बात उठती रही है।
और इन्होंने अपने भोजपुरी करियर की शुरुआत केवल 12 साल की उम्र में ही साल उन्नीस सौ संतानवे में भोजपुरी गाना के साथ किया था। यानी कि काफ़ी सफल अभिनेता हैं, अच्छे अभिनेता हैं। लेकिन आप देखिए इन पर जब विवाद जुड़ जाते हैं तो इनकी जो छवि रहती है वो धूमिल होने लगती है। उसके बाद उन्होंने कई भोजपुरी एल्बम निकाले और उन्हें कुछ ज़्यादा सफलता नहीं मिली। लेकिन फिर साल 2004 में उन्होंने एक भोजपुरी एल्बम जि, एल्बम जिसका नाम था खा गईले ओंठ लाली है, और उस एल्बम का गाना भोजपुरी दर्शकों के बीच खूब प्रसिद्ध हुआ। और आप लोग यूपी और आप देखिए बिहार और झारखंड के लोगों से मिलेंगे या भोजपुरी सॉन्ग को कई राज्यों के लोग और पसंद करते हैं तो उन्हें वो आप देखेंगे वो लोग यही बजाते रहते हैं, भोजपुरी सॉन्ग सुनते हैं। इस एल्बम के बाद से उन्हें कई कंपनियों द्वारा भोजपुरी गाना गाने के ऑफर लगने आने लगे और उसके बाद उन्होंने back to back Bhojpuri industry को कई भोजपुरी हिट गाने दिए, और जिसमें आप देखेंगे कांच कसेली, लॉलीपॉप लागेलू और जैसे भोजपुरी एल्बम का नाम है। फिर उसके बाद पवन सिंह ने अपने भोजपुरी एक्टिंग करियर की शुरुआत भोजपुरी फिल्म रंगे रंगीली चुनरिया तो तोहरा नाम से साल 2007 में किया। उसके बाद से उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा और उन्होंने back to back Bhojpuri industry को कई हिट भोजपुरी फिल्में दी, और जिनमें से कुछ फिल्में त्रिदेव, पवन पुरवैया, एक दूसरे के लिए, संग्राम, जिद्दी, सरकार राज, लेके आजा बैंड बाजा, ए पवन राजा, वीर बलवान, और आप देखेंगे जान लेबू का गदर, सत्या, तेरे जैसा यार कहाँ, चैलेंजर्स, इस प्रकार की तमाम मूवियाँ उन्होंने की हुई हैं। और पवन सिंह ने अब तक 70 से ज़्यादा भोजपुरी फिल्मों और 100 से ज़्यादा भोजपुरी एल्बम में अभिनय के साथ साथ गाना गा चुके हैं। वे भोजपुरी इंड-, फिल्म इंडस्ट्री के लगभग सभी हीरो हीरोइन के साथ भी काम कर चुके हैं। अगर हम हीरो की बात करें तो रवि किशन, खेसारी लाल यादव, दिनेश लाल यादव, निरहुआ जिन्हें आप देखते हैं, अरविंद, अरविंद अकेला कल्लू, प्रदीप पांडे का नाम भी शामिल है। हीरोइन की बात करें तो रानी चटर्जी, स्मृति सिन्हा, मोनालिसा, Akshara Singh, आम्रपाली दुबे, प्रियंका पंडित, पाखी हेगड़े, हेगड़े, निधि झा, सहर अफसा, काजल राघवानी, तमाम इस तरह की एक्टर्स के साथ भी काम कर चुके हैं। जैसा कि राजनीतिक करियर की बात की है तो भाजपा महासचिव अरुण सिंह ने 2014 में, उस समय की 2014 में भाजपा की बिहार राज्य इकाई के प्रमुख नित्यानंद राय और महासचिव और बिहार प्रभारी भूपेंद्र यादव की उपस्थिति में भगवा माला पहनाकर पवन सिंह को भाजपा में शामिल किया था। उसके बाद आप देखेंगे कि इनका मालूम ही नहीं चला कहाँ गए, और इन्हें इनके काम के लिए कुछ पुरस्कार भी मिल चुके हैं। पवन सिंह को अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी फिल्म अवार्ड्स 2016 में सर्वश्रेष्ठ पुरुष गायक का पुरस्कार भी मिला।
और पवन सिंह को अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी फिल्म अवार्ड्स में 2017 में सर्वश्रेष्ठ पुरुष गायक का पुरस्कार भी मिला। पवन सिंह को अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी फिल्म अवार्ड 2017 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का भी पुरस्कार मिल चुका है। और पवन सिंह को अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी फिल्म अवार्ड्स 2018 में सर्वाधिक लोकप्रिय अभिनेता पुरस्कार भी मिला। पवन सिंह को सिंगापुर अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी फिल्म अवार्ड 2019 में सर्वाधिक लोकप्रिय अभिनेता का पुरस्कार भी मिल चुका है। और इनसे जुड़े विवाद हैं और विवादों के कारण इनकी पहचान कुछ ज़्यादा ही बन चुकी है। तो सानिया मिर्जा की नथुनिया जान मारेला गाना गाने के बाद पवन सिंह विवादों में आए थे। खेसारी लाल और पवन सिंह के विवाद के कारण भी ये चर्चा में रहते हैं। पवन सिंह ने पहली शादी नीलम से की थी, लेकिन दोनों की शादी छह महीने के बाद ही नीलम ने खुदकुशी कर ली थी, जिसके बाद पवन पर उनकी हत्या का आरोप भी लगा था। पवन सिंह का भोजपुरी एक्टर्स Akshara Singh के साथ जुड़ा रहा संबंध। दोनों रिश्ता काफी वक्त तक चला। फिर एक दिन पवन ने अचानक ज्योति से दूसरी शादी कर ली, जिसके बाद पूरी तरह से टूट चुकी Akshara Singh पवन सिंह पर कई तरह के आरोप, गंभीर आरोप भी लगाए थे। उन्होंने एक्टर पर शराब पीकर मारपीट करने और करियर बर्बाद करने का आरोप भी लगाया था और ये इसके कारण भी आप देखेंगे उस समय काफ़ी चर्चा में रहे थे। सिंगर के तौर पर फेमस गाने लॉलीपॉप लागेलू में से लोकप्रियता मिली, लेकिन इस गाने को लेकर एक्टर पर डबल मीनिंग सॉन्ग बनाने का आरोप लगा था। पवन सिंह अपनी पत्नी Jyoti Singh से तलाक मांग रहे हैं, इस कारण भी अभी आप देखिए हाल ही में चर्चा में बने हुए हैं। तो ये है इस तरह के जो भी एक्टर हैं पवन सिंह, उनकी कहानी और उनके विवादों विवादों की कहानी, उनकी जिस तरह से उन्होंने एल्बम दिए हुए हैं, गाने दिए हुए हैं, मूवी दी हुई है। तो यही कहानी है। और किसी के बारे में जानना हो तो बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।